हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Khao Bharat में। आज हम बनाने जा रहे हैं rava ki sandwich. इसको suji ki sandwich भी बोलते हैं। चलो आओ हम rava ki sandwich बनाते हैं। इसके लिए हमने एक कटोरी सूजी ले रखी है। ये सूजी हमने महीन सूजी ली है, आप इसकी जगह पर मोटी सूजी का भी यूज़ कर सकते हो। अब इसमें हम आधी कटोरी दही डाल रहे हैं। ये दही हमने फ्रेश दही लिया है, ज़्यादा खट्टा दही नहीं लिया है हमने। अब इसको हम चला रहे हैं। चलाकर ये हमें थोड़ा बैटर इसका गाढ़ा लग रहा है। इसके लिए हम अब इसमें हम आधी कटोरी पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसको अब हम विक्स की सहायता से एक ही डायरेक्शन में घुमाएंगे। में एक ही डायरेक्शन में घुमाने से सूजी ज़्यादा फूलती है और इसको हम जो भी कुछ बनाते हैं ये ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। इसको अच्छे से चलाकर अब इसको हम 10 मिनट के लिए एक प्लेट से ढक के रख देंगे। अब हम आलू की स्टफिंग तैयार करते हैं। स्टफिंग के लिए हमने उबले हुए आलू लिए हैं। इसको, इसके हमने छिलके उपाट के रख दिए हैं। अब हम एक फ्राई पैन लेते हैं, उसमें एक चम्मच तेल डालते हैं और तेल को गर्म होने देते हैं। तेल के गर्म होने के बाद अब इसमें हम एक चम्मच राई डालेंगे और राई को चटकने देते हैं। अब हमारी राई अच्छे से चटक रही है। अब इसमें हम आधा चम्मच Jeera डालेंगे और जीरे को अच्छे से चटकने देंगे। Jeera चटकने के बाद अब इसमें हम बारीक कटी हुई Hari Mirch डालेंगे, जो हमने बारीक अच्छे से काट ली है, और मिर्ची को मसाले के अंदर अच्छे से भूनेंगे। इसमें अब हम आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच धनिया पाउडर डाल रहे हैं, आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल रहे हैं और इस मसाले को अच्छे से चमचे से चलाएंगे। इसमें उबले हुए आलू डालेंगे जो हमने पहले से मैश कर रखी है। उबले हुए आलू डालने के बाद इसको हम मसाले के अंदर अच्छे से मैश करेंगे। इसको अच्छे अच्छे से चलाएंगे जिससे कि सारे मसालों का फ्लेवर इसमें अच्छे से आ जाए और ये खाने में भी टेस्टी लगेगा। चमचे की सहायता से इसको हम चारों तरफ से चला रहे हैं और जिससे कि मसाले इसमें अच्छे से मिल जाएं। अब हमारे मसाले इसमें अच्छे से मिल चुके हैं। इसमें अब हम स्वाद अनुसार नमक डाल रहे हैं। नमक डालने के बाद इसमें हम चाट मसाला डाल रहे हैं।
चाट मसाले का फ्लेवर आलूओं में अच्छा आता है। इसमें हम खटाई का यूज़ नहीं कर रहे हैं। इसकी खटाई की जगह पर अब इसमें हम आधा नींबू निचोड़ रहे हैं और इसमें अब हम ऊपर से टमाटर डाल रहे हैं। आप टमाटर मसाले के अंदर भी डाल सकते हैं। आपको जैसे टमाटर पसंद हो आप उसी तरीके से टमाटर इस आलू की स्टफिंग में डालें। अब इसमें अब हम कटा हुआ हरा धनिया डाल रहे हैं। अब हमारे आलू बनके तैयार हो गए हैं और हमारी सूजी को 10 मिनट भी हो गए हैं। अब इसकी हम प्लेट हटाते हैं और हमारी सूजी अच्छे से फूल चुकी है। आप देख सकते हैं कि ये सूजी कितनी अच्छे से फूली है। इसका बैटर अभी हमें थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है। इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे। थोड़ा मीन्स आप इसमें आधी कटोरी पानी डाल सकते हैं। अब डालने के बाद इसको हम एक ही डायरेक्शन में चला रहे हैं। एक ही डायरेक्शन में चलाने से सूजी और अच्छी फूल जाती है और सॉफ्ट भी बनता है। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल रहे हैं। नमक अब सूजी में मिलाते हैं। नमक के बाद अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच Baking सोडा डाल रहे हैं और सोडे के ऊपर ही हम थोड़ा सा पानी डालें। पानी डालने से सोडे का फ्लेवर सूजी में अच्छे से आता है, इसलिए हम सोडे के ऊपर थोड़ा सा पानी डाल रहे हैं और सोडा डालने के बाद हम सूजी को अच्छे से चलाएँगे। अगर पर ध्यान रखना हमें सूजी को ज़्यादा नहीं चलाना है, अगर ज़्यादा चलाएँगे तो सोडे का फ्लेवर सूजी में अच्छा नहीं आएगा और सोडा थोड़ा सा खट्टा लगेगा। अब हम एक फ्राई पैन रखते हैं और उसमें थोड़ा सा तेल लगा रहे हैं। हम ब्रश की सहायता से थोड़ा उसमें तेल लगा रहे हैं। अब हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम एक छोटा चम्मच सूजी का बैटर डाल रहे हैं। इसको हम थोड़ा सा चमचे की सहायता से फैला रहे हैं, पर ध्यान रखना पतला ही हमें फैलाना है, ज़्यादा मोटा नहीं करना है। अच्छे से हम स्प्रेड कर रहे हैं चमचे की सहायता से। अब इसके ऊपर हम थोड़ी सी Hari Chutney डाल रहे हैं। ये हमें थोड़ी पतली कर ली है, आप इसमें पतली ही चटनी डालें। गाढ़ी चटनी डालेंगे तो ये पूरे में फैलेगी नहीं, इसलिए हम चटनी में थोड़ा सा पानी मिलाकर डालेंगे। इसको हम चारों तरफ फैला रहे हैं। अब इसमें हम आलू डाल आलू की स्टफिंग डालेंगे, जो हम एक गोला बना के थोड़ी सी हाथ से पिट्ठी बनाकर अब इसके ऊपर हम रख देंगे। अब इसको हमने इसके ऊपर रख दिया। अब इसके ऊपर हम सूजी का घोल डालेंगे, जिससे कि जो हमें आलू दिखाई दे रहे हैं वो सूजी की घोल से दिखेंगे नहीं। इस तरीके से हमें सूजी का घोल उन आलूओं के ऊपर डालना है।
देखिए, हमने सूजी का घोल आलूओं के ऊपर डाल दिया है। अगर ये थोड़ा सा अगल बगल में निकल रहा है तो आप इसको बाद में चक्कू की सहायता से अपने हिसाब से शेप दे सकते हैं। अब इसके ऊपर हम हरा धनिया की पत्ती डाल रहे हैं। आप इसके अलावा अपनी कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं, जो भी आपको खाने में पसंद हो वो आप इसमें सब्जियों का यूज़ कर सकते हो। अब इसको हम 10 मिनट के लिए ढक के रख देते हैं और ये सिक जाएगा। अब हमारे 10 मिनट हो चुके हैं, ये हमारा एक तरफ से अच्छे से सिक चुका है, आप देख सकते हैं। अब इसको हम पलटने जा रहे हैं। देखिए इसका कितना अच्छा कलर आया है, ये खाने में भी टेस्टी लगेगा। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल लगा रहे हैं और इसको दूसरी साइड से भी सिकने देते हैं। तेल लगा के इसको हम दूसरी साइड से भी सिकने देंगे। ऊपर से तो हमारा इसमें हमारा कलर इस sandwich में अच्छा आया है। इसको दूसरी साइड में भी सिकने में भी आराम से पाँच मिनट का टाइम लग जाता है। इसमें आप जल्दीबाजी ना सेकें और आराम से इसको सिकने दें। दबा दबा के हम इसको सेक रहे हैं, ये तभी खाने में अच्छा लगेगा। अब इसको हम पलटने जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि इसका दूसरी तरफ भी कलर बहुत अच्छा आया है, कितना रेड रेड कलर आया है इसका। इसको आप अपने अकॉर्डिंग गहरा भी सेक सकते हैं, पर आप टेंशन ना लें, ये अंदर से कच्चा नहीं रहेगा। अब इसको हम एक प्लेट पर निकाल रहे हैं। आप देखिए ये इसको हमें इतना मोटा बनाना है। ये sandwich थोड़ी मोटी ही बनती है क्योंकि इसमें हमने आलू की स्टफिंग भरी है। इसको हम आपको काट के दिखाते हैं कि ये अंदर से इसका फ्लेवर कैसा आया और कलर में कैसी आई है ये। देखिए ये कितना टेस्टी लग रहा है और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। इसको हम सॉस और चटनी के साथ सर्व करेंगे। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इस रेसिपी को अपने घर में बना के ट्राई कीजिए और हमें कमेंट करके बताइए ये रेसिपी कैसी बनी है। हमारी रेसिपी को लाइक करो, कमेंट करो और शेयर करो। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करो।